साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Hada vets club में। देखिए लवारा पिछले तीन दिन से यह बिल्कुल भी खड़ा नहीं हो रहा है। हालांकि नीचे बैठा बैठा ये जो बछड़ा है दूध पीता है लेकिन खड़ा नहीं हो पा रहा है। इसके पीछे क्या कारण है और इसका हमें क्या उपचार करना चाहिए? यदि आपका भी कोई लवारा बैठ गया है जो खाना पीना तो खाता है लेकिन खड़ा नहीं हो पाता है। दोस्तों यह लवारों में एक बहुत बड़ी समस्या है, खास करके जो ताज़ा ब्याए हुए पशु रहते हैं उनमें जो बछड़े रहते हैं, गाय का बछड़ा हो चाहे भैंस का बछड़ा हो, यदि उनको समय समय पर सही दूध नहीं मिला है वह बछड़े फिर कमज़ोर हो जाते हैं और कमज़ोर होने के बाद क्या होता है, वह नीचे बैठ जाते हैं और फिर खड़े नहीं हो पाते। दोस्तों इस बीमारी को हम बोलते हैं unable to stand, यानी हमारा लवारा हमारा बछड़ा खाता पीता तो है लेकिन खड़ा नहीं हो पाता है। इसमें जो भी आपका बछड़ा रहेगा वह क्या करेगा, खाना पीना खाएगा, चारा खाएगा, दूध पिएगा, लेकिन खड़ा नहीं हो पाएगा। यदि आप उसको खड़ा करते हैं तो वह तुरंत से नीचे गिर जाएगा, खड़ा कर देते हैं थोड़ी देर चलेगा अपने आप फिर नीचे गिर जाएगा, फिर उसके अपने आप से खड़ा नहीं हो पाएगा। यानी उसके शरीर में इतनी ताकत नहीं रहती है कि वह अपने आप से खड़ा हो सके। तो दोस्तों इसके लिए मैं आपको पूरा ट्रीटमेंट बता रहा हूँ। यह ट्रीटमेंट यदि आप करते हैं तो इन बेजुबान एनिमल्स को आप बचा सकते हैं। दोस्तों अभी तक आपने Hada vets club को सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक का बटन जरूर दबाइए। दोस्तों जैसे आप इस लबारे को देख रहे हैं, पशु मालिक का कहना है कि यह 20 दिन का मात्र बछड़ा है और खड़ा नहीं हो पाता है। इसमें मेन एक रीजन और हमें यहाँ पर पता चला है, पशु मालिक बोलता है कि जब हम इसको पकड़कर खड़ा कर देते हैं तो ऐसा लगता है कि मानो इसको चक्कर आ रहे हैं और चक्कर आने के बाद एकदम से नीचे गिर जाता है और फिर खड़ा नहीं हो पाता है। हालांकि नीचे बैठा बैठा यह दूध पी लेता है लेकिन खड़ा नहीं हो पाता है। दोस्तों ऐसी कंडीशंस में हमें क्या करना है, ऐसी कंडीशन में आपको आरएल या एनएस या डीएनएस इनमें से कोई सी भी आपको एक ड्रिप लेना है। आधा लीटर सुबह आधा लीटर शाम को लगातार आप दो दिन तक इसको आईवी दीजिए। इसमें इंजेक्शन की बात करें तो आप इसमें न्यूरोकाइंड दो एम एल मिलाइए, इंजेक्शन ट्राइबेट आप इसमें दो एम एल मिलाइए, इंजेक्शन टोनोफॉस्फेन आप इसमें दो एम एल मिला सकते हैं। यहाँ पर ज़्यादा क्रॉनिक कंडीशन होने पर हम यहाँ पर डेक्सोना इंजेक्शन दो एम एल वह भी हम आईवी यहाँ पर दे सकते हैं। मस्कुलर में बात करूँगा, आप मांस में कौन से इंजेक्शन लगाएंगे तो हाईविट दो एम एल इंट्रा मस्कुलर लगाइए, बेलामिल मस्कुलर लगाइए दो एम एल और आप सी पी एम दो एम एल मस्कुलर लगाइए। इसके बाद यहाँ पर हमें कुछ लिक्विड की भी जरूरत पड़ेगी। लिक्विड में आप न्यूरोकाइंड की एक सिरप आती है जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, यह सिरप आप मार्केट से खरीद कर लाइए। इन बछड़ों का आप 10 एम एल सुबह 10 एम एल शाम को पिलाते रहिए। धीरे धीरे आपका लवारा एक से दो दिन के बाद जैसे आप उसको ये पूरा ट्रीटमेंट करेंगे आपका लवारा एकदम से खड़ा हो जाएगा, वापस दोबारा से नीचे दोस्तों वह नहीं बैठेगा। यदि आपके भी किसी गाय भैंस के बछड़े में यह समस्या आ रही है तो आप ये ट्रीटमेंट कर सकते हैं और उसको खड़ा कर सकते हैं, आपका लवारा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। जानकारी पसंद आए हो तो वेटनरी डॉक्टर तक इस वीडियो को शेयर करना, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू.